क्या आप भी जब ब्लाउज़ बनाते हैं और उसका कपड़ा कम पड़ जाता है और आपको डिज़ाइनिंग बनाने में प्रॉब्लम आती है? मेरे साथ भी सेम यही प्रॉब्लम है। जब भी मैं किसी ब्लाउज़ को बनाती हूँ और उसमें से हमारे पास इतना फैब्रिक बचता ही नहीं है जिसमें कि हम कोई डिज़ाइन बना सके। तो आज मेरे पास ये गले के बीच में से कपड़ा बचा है तो मुझे आइडिया आया कि क्यों ना मैं इसमें बो बना दूँ। तो बो का साइज़ हम ले रहे हैं लेंथ सेवन इंच और इसका विड्थ रहेगा सेवन इंच ही होना चाहिए, लेकिन फैब्रिक के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर थोड़ा कम कर रहे हैं, वन इंच कम ले रहे हैं, सिक्स इंच ले रहे हैं। तो यहाँ पर हम सिक्स इंच लेंगे और इस साइड से भी आपको सिक्स इंच ही लेना है। वैसे आप सेवन इंच लेंगे, लेकिन हमारा फैब्रिक थोड़ा सा कम है, जिसलिए मैं यहाँ पर वन इंच कम कर रही हूँ अपनी बो का विड्थ। तो यहाँ पर हम बहुत ही आसान तरीके से बो बनाना सीखने वाले हैं। और यहाँ पे सबसे पहले आपको एक बॉक्स बना लेना है सिक्स बाई सेवन का, और चारों को आपको स्ट्रेट लाइन से इसी तरीके से मिलाना है। तो जब भी आपके पास ब्लाउज़ में design के लिए कपड़ा नहीं होता तो आप कुछ ऐसा ही design बना सकते हैं। और जो हमारा ब्लाउज़ का नेक बीच से, नेक के बीच में से जो कपड़ा बचता है उसी कपड़े से हमने इस बो को बनाया है। तो जो भी फैब्रिक था उसी के अकॉर्डिंग हमने एडजस्ट किया और बो का साइज़ ले लिया। सेम इसी साइज़ का आपको एक और पार्ट कटिंग करना है। तो हमारे पास ये वाला फैब्रिक तो नहीं है, लेकिन जो लाइनिंग बचा हुआ है उसी में से मैं सेम इसी साइज़ का एक और पार्ट कट कर लूँगी। तो ये हमारा जो पार्ट है इसमें भी सेंटर में जॉइंट आ रहा है। तो दोनों पार्ट को आपको ऐसे मिलाना है, सीधा सीधा आपको अंदर रखना है और चारों तरफ आपको हाफ हाफ इंच का मार्जिन लेकर चारों साइड से बिल्कुल सीधा सिलाई लगाना है। एक साइड से आप डेढ़ से दो इंच छोड़ देंगे बो को पलटने के लिए, क्योंकि ज़्यादातर मैंने देखा है कि बो को हम लोग सेंटर में कट लगाते हैं तो वो नहीं लगाना चाहिए, साइड में से ही आपको थोड़ा सा स्पेस छोड़ देना है बो को पलटने के लिए। तो यहाँ पर हम बो को चारों तरफ से सिलाई लगाएंगे और फिर उसके बाद मैं आपको पलटने का भी ट्रिक बताऊंगी कि कैसे आपको बो को पलटना होता है। जब तक हम बो को सिलाई लगाते हैं तब तक मैं आपको अपने course के बारे में बताना चाहती हूँ कि हमारे जो course होते हैं वो ऑनलाइन और offline दोनों होते हैं। हमारा अकेडमी है जिसमें हम ऑनलाइन और offline दोनों क्लासेस देते हैं। जो स्क्रीन पर हमने दो नंबर शेयर किए हुए हैं उन दोनों नंबर पे आप कॉल और कांटेक्ट कर सकते हैं हमसे और अपनी सीट बुक कर सकते हैं। हमारा ऐप भी है, Playstore पर आप जाएंगे और हमारा ऐप सर्च करेंगे Nisha Rajput Coaching, तो आप हमारा ऐप डाउनलोड करेंगे तो आपको वहाँ पर हमारे बहुत सारे कोर्सेज़ दिखाई देंगे। तो जो भी आपका फेवरेट course है उसमें आप ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पर हमारे सभी course का रिकॉर्डेड भी आपको मिलेगा।
तो बो को पलटने से पहले आपको बो को चारों तरफ से कॉर्नर को कटिंग करना होता है। तो यहाँ पर हमने बो को चारों तरफ से कटिंग किया है, सिर्फ कॉर्नर कटिंग करना है। कई बार मैंने देखा कि जैसे आप बो को पलटते हैं तो कॉर्नर बहुत मोटा हो जाता है, तो इसीलिए आपको ये कपड़ा कटिंग करके अलग कर लेना है। इससे आपका जो कॉर्नर है वो बहुत शार्प बनेगा और बहुत परफेक्ट बनेगा, क्योंकि एक्स्ट्रा कपड़ा हमने यहाँ से कटिंग कर दिया है। इसके बाद मैं किसी भी पेचकस या किसी भी पेंसिल की हेल्प से कॉर्नर को बाहर की तरफ निकालूंगी। चारों साइड से आपको कॉर्नर परफेक्ट बनाना है और उसके बाद आपको बो को धीरे धीरे करके प्लेटों में कन्वर्ट करना है। जैसे सेंटर में हम बो को ऐसे प्लेट डालते हैं वैसे ही डालेंगे, लेकिन उससे पहले आपको कॉर्नर बाहर निकालना है और अपनी बो को अच्छे से प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद, कॉर्नर जमाने के बाद हम बो को सेंटर से गैदर्स डालना स्टार्ट करेंगे। बो हमारा रेडी है, तो प्रेस भी कर लिया है हमने यहाँ पे। प्रेस करने के बाद आप बो को इस तरीके से सेंटर से फोल्ड करना स्टार्ट करेंगे। फोल्ड करने, करते हुए आपको स्टार्टिंग में और एंड में जो पॉइंट होता है उसको नीचे की तरफ रखना है। कई बार हम गलती करते हैं, बो को ऊपर की तरफ रख देते हैं, जो किनारी वाला पार्ट है, लेकिन आपको ऊपर की तरफ फोल्ड नहीं करना है, स्टार्टिंग और एंड आपको नीचे की तरफ ही करना है। अब उसके बाद मैं यहाँ पर धागा लूँगी और धागे से चारों तरफ से इसको अच्छे से पैक कर दूँगी, ताकि ये बो हमारा ऐसे ही एज इट इज़ बना रहे, खुले ना, क्योंकि कई बार हम यहाँ पे पट्टी लगाने के चक्कर में हमारा बो इधर उधर हो जाता है। तो पहले आपको बो को इस तरीके से पैक करना है, धागे से हम ऐसे पैक कर देंगे। उसके बाद आपको बो में लगाने के लिए एक पट्टी रेडी करनी है, जिसका विड्थ हाफ इंच होना चाहिए, कम से कम हाफ इंच तो होना ही चाहिए बो में पट्टी लगाने के लिए सेंटर पे। तो ये कपड़ा हमने एक्स्ट्रा ले लिया है, इसी कपड़े को हम इस तरीके से दो बार तीन बार फोल्ड कर देंगे और अपनी विश के अकॉर्डिंग यहाँ पे पट्टी को रेडी कर देंगे और बो के बिल्कुल सेंटर पे लगा देंगे। एक्स्ट्रा पट्टी कट कर देंगे और एक साइड से पहले आपको सुई और धागे से पट्टी को अच्छे से सिल लेना है। उसके बाद दूसरी साइड से भी बो को आपको सिलना है, सुई धागे से ही करना है और आपका बो पूरा अच्छे से रेडी हो गया है। आप एक बार मुझे कमेंट करके ये ज़रूर बताना कि आपको बो बनाने का तरीका कैसा लगा और नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक पर चाहिए ये भी मुझे बताना, ताकि मुझे नेक्स्ट वीडियो बनाने में आसानी हो, मुझे पता चले कि आप लोगों को क्या चीज़ें सीखना है।
तो मैंने आपको कोर्स के बारे में तो बता ही दिया है कि आप हमारे ऑनलाइन कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर हम अपने सभी कोर्स में सभी टॉपिक को बहुत अच्छे से डिटेल्स में सिखाते हैं। जैसे हम यहाँ पर वीडियो बना रहे हैं, उससे भी अच्छा और उससे भी डिटेल्स में हम लोग ऑनलाइन क्लासेस देते हैं, जिसमें बहुत सारे बच्चे ऑल ओवर वर्ल्ड के हमारे पास स्टूडेंट्स हैं जो हमारी क्लासेस लेते हैं, ऑनलाइन लेते हैं और offline के भी हमारे पास बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं। लेकिन अभी हमारे पास offline की शीटें नहीं हैं, आप ऑनलाइन बुकिंग अपनी करा सकते हैं। हाँ, आप अपनी खुद भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं हमारे ऐप के थ्रू। मैंने आपको भी बताया था कि हमारा जो ऐप है वो Playstore पर है। Playstore पर आप Nisha Rajput Coaching app हमारा सर्च करेंगे, आपको मिल जाएगा और आप अपने फेवरेट किसी भी कोर्स में ज्वाइन कर सकते हैं। बो भी हमारा पूरा रेडी हो गया है, आप देख सकते हैं। और हम इसको अपनी ब्लाउज़ में, बैक में कहीं पे भी अटैच कर सकते हैं। और इस टाइप का बो बनाना तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा आसान हो गया है आज की वीडियो देखने के बाद। और हाँ, इस टाइप का बो आपको काफ़ी जगह हेल्पफुल रहेगा, क्योंकि जब भी आप किसी भी बच्चे का आउटफिट बनाते हैं, फ्रॉक डिज़ाइन करते हैं, तो इस टाइप का बो तो आप बनाना सीख ही गए हैं, तो आसानी से आप इस टाइप का बो बना सकते हैं। बो कंप्लीट होने के बाद आपको बो का जो पट्टी है उसको एक्स्ट्रा पट्टी को कटिंग कर देंगे और यहाँ पर सुई धागे से अच्छे से पैक कर देंगे। तो इस तरीके से आपका बो बन के रेडी हो गया है। आप इसको कहीं पे भी लगा सकते हैं। और पहले इसको प्रेस करना है आपको, साइड से हल्का सा प्रेस कर देंगे, दबाना नहीं है, ज़्यादा प्रेस नहीं करना है। तो मिलते हैं आपसे ऐसी ही नई वीडियो और नए डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।